हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में क्लास नाइन्थ की साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने कलेक्ट किया है। मैंने यहाँ पर करीब 10 क्वेश्चंस को लिखा हुआ है, जिसमें से हम आज के वीडियो में स्टार्टिंग के 5 क्वेश्चन को कवर करेंगे। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझेंगे, नेक्स्ट फिर हमारा टारगेट रहेगा कि क्वेश्चन में क्या पर्टिकुलर आंसर आपको लिखना चाहिए। मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज, और ये आपका अपना favourite channel science world by Tushar sir. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो के 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को पहले देखते हैं कि इसमें क्या आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। Describe factors affecting evaporation. Evaporation को प्रभावित करने वाले, अफेक्ट करने वाले कुछ फैक्टर्स आपको बताने हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है करीब 3 नंबर का आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। अब अगर चैप्टर की बात करें तो नाइन्थ की साइंस का, क्लास नाइन्थ की साइंस का जो फर्स्ट चैप्टर है ना, मैटर इन our surrounding, वहां उस चैप्टर से ये क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में देखिए फैक्टर्स पूछ रहा है आपसे, पर किस चीज़ को अफेक्ट करने वाले फैक्टर? एवोपोरेशन। तो सबसे पहले तो आपको एवोपोरेशन क्या होता है ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद फिर आपको कुछ फैक्टर्स, करीब 3 फैक्टर्स ज़रूर मालूम होने चाहिए जो एवोपोरेशन को प्रभावित करते हो, ठीक है। एवोपोरेशन देखिए क्या होता है। एवोपोरेशन एक वो प्रोसेस होता है जिसमें लिक्विड चेंज होता है वेपर स्टेट में, ठीक है। एवोपोरेशन क्या होता है ये तो आपको क्लियर हो गया है, लेकिन अब क्या ऐसे फैक्टर हैं जो एवोपोरेशन की रेट को प्रभावित करते हैं। उसमें देखिए सबसे पहला नाम आता है सरफेस एरिया का, ठीक है। सरफेस एरिया कैसे अफेक्ट करेगा अब हमें ये समझना है। देखिए सरफेस एरिया का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं कि आपके पास कोई गर्म चीज़ है, जैसे मान लीजिए आप चाय कॉफ़ी वगैरह पी रहे हैं, तो हम जनरली क्या करते हैं ना कि उस चाय को हम किसी ऐसे कंटेनर में, ऐसी प्लेट में या ऐसी बाउल में डाल देते हैं जिसका एरिया थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एरिया ज़्यादा होने से फ़र्क क्या पड़ेगा, भाप ज़्यादा बनेगी, ठीक। तो सरफेस एरिया अगर किसी चीज़ का ज़्यादा है तो भाप ज़्यादा बनती है, एवोपरेशन फास्ट होता है और ज़्यादा होता है। सिंपल आप डायरेक्ट बोलिए कि भाई ये जो सरफेस एरिया है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एवोपरेशन के। ज़्यादा सरफेस एरिया ज़्यादा एवोपरेशन, कम सरफेस एरिया एवोपरेशन कम होगा, ठीक है। सिंपल सा है बिल्कुल। सेकंड, दूसरा फैक्टर क्या हो सकता है, वो है ह्यूमिडिटी। अगर ह्यूमिडिटी की बात करते हैं तो उसको स्टार्ट करने से पहले हमें ये जो वर्ड है ना ह्यूमिडिटी, इसका मीनिंग पता होना चाहिए। ह्यूमिडिटी का मतलब होता है वाटर होल्डिंग कैपेसिटी। हमारा जो सराउंडिंग स्पेस है ना उसमें कितने वाटर के मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं एयर में, ठीक। तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होती है एयर मॉलिक्यूल्स की, उसको हम क्या बोल रहे हैं, या आप सिंपल ऐसा बोल दीजिए, हमारे एटमॉस्फेयर में जो वाटर प्रेजेंट होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, ह्यूमिडिटी। अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है ठीक है, अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है हमारे सराउंडिंग में, जो एटमॉस्फेयर है या हमारे आसपास का जो एरिया है वहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा बनी हुई है, मतलब, अ, वाटर कंटेंट ज़्यादा है एटमॉस्फेयर में, तो ऐसे में क्या होता है, पसीना सूखता नहीं है। गर्मियों में आपने नोटिस भी किया होगा इस बात को, जैसे कई बार होता है बारिश हुई है, है ना, लेकिन बारिश ज़्यादा नहीं हुई, तो ऐसे में क्या होता है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, पसीना सूखेगा नहीं। पसीना क्यों नहीं सूख रहा है भाई? क्योंकि पानी का एक नियम होता है, वाटर का एक रूल होता है, हाई वाटर पोटेंशियल से लो वाटर पोटेंशियल वाटर के मॉलिक्यूल्स जो है मूव करते हैं। अब जो हमारी बॉडी सरफेस है वहाँ पर भी वाटर मॉलिक्यूल है और सराउंडिंग में भी ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो रही है, मतलब वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा है एटमॉस्फेयर में। ठीक है, तो ऐसे में क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल मूव नहीं करेंगे, तो वाटर मॉलिक्यूल मूव नहीं करेंगे, इसका मतलब क्या होगा, पसीना नहीं सूखेगा। लेकिन ये तो आप समझ गए। अब हमें क्या करना है, इस पूरे कॉन्सेप्ट को एवापोरेशन से रिलेट करना है कि भाई क्या ये फैक्टर बन पा रहा है या नहीं। बिल्कुल बनेगा। अगर हम ह्यूमिडिटी कम कर देते हैं, मान लीजिए कोई आपके पास डिवाइस है या कोई टेक्निक है जिसके ज़रिए आप ह्यूमिडिटी कम कर देते हैं, या फिर आप एसी का यूज़ कर रहे हैं, तो एसी का क्या करता है, वो इसी लॉजिक पर काम करता है। देखिए ह्यूमिडिटी को कम कर देता है क्योंकि एटमॉस्फेयर से पानी को खींच लेता है और बाहर कर देता है। तो उस पर्टिकुलर एरिया में या उस पर्टिकुलर रूम में जहां आपने एसी इंस्टॉल किया हुआ है, तो उस जगह पर ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से हम पसीना जल्दी सूखेगा। क्लियर? तो ह्यूमिडिटी अगर कम है तो एवोपरेशन फास्ट हो रहा है, और ह्यूमिडिटी ज़्यादा है तो एवोपरेशन कम हो रहा है। तो आप क्या बताएंगे कि भाई सरफेस एरिया तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था एवोपरेशन के, लेकिन ह्यूमिडिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। क्लियर? तीसरा फैक्टर है वो है रेट ऑफ एयर फ्लो। हवा की स्पीड अगर ज़्यादा होती है तो क्या करती है, ह्यूमिडिटी को कंट्रोल कर लेती है, मतलब ह्यूमिडिटी जो डिसाइडेड एरिया में थी वो स्प्रेड हो जाएगी, तो ओवरऑल एक पर्टिकुलर एरिया में ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी। रेट ऑफ एयर फ्लो ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, ह्यूमिडिटी कम होगी, और अगर ह्यूमिडिटी कम होगी तो एवोपरेशन ज़्यादा होगा। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखनी है। अगर रेट ऑफ एयर फ्लो ज़्यादा है, अगर हम डायरेक्ट मैच कर रहे हैं एवोपरेशन से, तो एवोपरेशन भी ज़्यादा ही होता है। ठीक है, तो ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। तो कुल मिला के तीन फैक्टर हमने डिस्कस किए, सरफेस एरिया, ह्यूमिडिटी और रेट ऑफ एयर फ्लो। ठीक, जो आपको ध्यान रखने होंगे फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर के लिए। सबसे पहले एवोपरेशन को ध्यान रखिएगा कि एवोपरेशन का मीनिंग क्या है, उसके बाद वो तीन फैक्टर आप हेडिंग डालेंगे और उनके बारे में थोड़ा थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करेंगे, और कोशिश करना हर एक फैक्टर में आप वो रिलेशन बताएंगे कि भाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक है, अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। Why does a desert cooler cool better on a hot day. यहाँ पर देखिए साफ-साफ कहा जा रहा है आपसे कि भाई ऐसा क्यों होता है, कूलर ठंडक दे पाता है, कूलर अपना काम पूरा अच्छे से कर पाएगा, लेकिन कब, हॉट डे पर। अब यहाँ पे हॉट डे का क्यों इंडिकेशन दिया गया है, देखिए होता क्या है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई गर्म दिन है, मतलब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है ना, तो ऐसे में क्या होता है कि, अ, जो ह्यूमिडिटी है वो थोड़ा कम रहती है, सही। और जब ह्यूमिडिटी कम होगी तो ह्यूमिडिटी का मतलब क्या है वो हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में भी समझा था। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होती है सराउंडिंग स्पेस में आपके आसपास जो एयर के मॉलिक्यूल्स हैं, है ना, या जो वातावरण है वहाँ पर नमी कैसी है। अगर नमी कम होती है मतलब ह्यूमिडिटी कम होती है, तो कूलर जो हवा देगा तो उस हवा की वजह से आपका जो पसीना है, जो स्वेट प्रोडक्शन हो रहा है, वो बहुत आसानी से सूख पाएगा, मतलब एवोपरेट हो पाएगा। तो एवोपरेशन फास्ट हो जाता है ह्यूमिडिटी कम होने की वजह से। और ह्यूमिडिटी को हम कम कब कंसिडर कर रहे हैं? हॉट डे पर, क्योंकि क्वेश्चन में यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, why does a desert cooler cool better on hot day. लेकिन अगर यहाँ पर एक छोटा सा केस जनरेट कर लेते हैं, मान लेते हैं कि नमी कम नहीं है, नमी थोड़ा ज़्यादा बनी हुई है, तो क्या कूलर अच्छे से काम कर पाएगा? इसका आंसर आपको कमेंट करना है। कंडीशन एक बार फिर से समझ लेते हैं कि कोई रूम है, ठीक है, उसमें वेंटिलेशन का कोई ऑप्शन नहीं था, तो आपने क्या किया, गेट जो था ना उसी जगह पर कूलर को रखा और उसे यूज़ करने लगे, ठीक। तो अब आप सोच के बताइएगा कि क्या ऐसी कंडीशन में कूलर जो है वो अपना काम पूरा कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, और अगर नहीं कर पा रहा है तो ऐसा क्यों, तो उसका एक्चुअल रीज़न क्या है वो भी आपको कमेंट करना है, ठीक है। सिंपल सा था। सेकंड क्वेश्चन, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। Give three characteristics of particles of matter. जो पार्टिकल्स होते हैं ना मैटर के, उनकी तीन कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है। सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स, मैटर की जो पार्टिकल्स हैं वो सभी पार्टिकल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ये फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स है, मैटर की जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस होता है, खाली जगह होती है, ठीक है। Next number third characteristics of particles of matter. तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स में आपको डालना होगा कि मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो कॉन्स्टेंटली मूव करते हैं। सिंपल है बिल्कुल। मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं एक तो वो अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को, उनके बीच में खाली जगह होती है और लगातार मूव करते हैं। तो ये सिंपल तीन कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं पार्टिकल्स ऑफ मैटर की। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Give chemical name of dry ice. Dry ice का केमिकल नेम क्या है? और वो है कार्बन डाइऑक्साइड, CO2, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन में ही ये पूछा जाता है कि भाई ड्राई आइस का केमिकल नेम क्या है, तो आपको अगर फार्मूला पूछेगा तो CO2 डाल देंगे, अदरवाइज नाम पूछ रहा है केमिकल नेम तो आप कार्बन डाइऑक्साइड लिखेंगे, ठीक है। Next, two applications of sublimation process. Sublimation process देखिए क्या होता है कि कोई मटेरियल जब डायरेक्ट वेपर में चेंज होता है, सॉलिड स्टेट से सीधा वेपर स्टेट में चेंज होता है, लिक्विड स्टेट नहीं आती है, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं सब्लिमेशन प्रोसेस। अब इसकी दो एप्लीकेशन क्या है, सबसे ईजी और सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, जैसे आपने देखा होगा कि जो हिल स्टेशन वगैरह होते हैं ना, जहाँ पे बर्फ़ ज़्यादा पड़ती है, तो नोटिस भी क्या होगा आपने, बल्कि बर्फ़ जब मेल्ट होती है, टेम्परेचर या सराउंडिंग एनवायरनमेंट जब सूटेबल होता है, तो ऐसी कंडीशन पे क्या होता है कि बर्फ़ मेल्ट होना स्टार्ट होती है। पर लेकिन क्या मेल्ट होकर वो पहले लिक्विड में चेंज होती है, उसके बाद फिर गैसेस में चेंज होती है? ऐसा नहीं है, वहाँ पर सीधा सब्लिमेशन का प्रोसेस चलता है। तो बर्फ़ जो है सीधा भाप में चेंज हो जाती है, सब्लिमेशन प्रोसेस चलता है। तो एक तरह से सब्लिमेशन का एक सिंपल सा एग्जाम्पल था और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी था, आई थिंक आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट आता है, यहाँ पर कितने पूछ रहे हैं आपसे, दो एप्लीकेशन पूछ रहा है। सेकेंड एप्लीकेशन क्या है सब्लिमेशन की, देखिए जो फ्रिज होता है, फ्रिज में जो चैम्बर होता है ना, उसमें क्या होता है, ट्यूब्स होती हैं, जो फ्रीज़र जिसको हम बोलते हैं, जिसमें हम चीज़ों को जमाते हैं। जो आप अपने पानी वानी रखा और वो फ्रीज हो जाता है, जम जाता है, ठीक है, बर्फ़ जमाते हैं। तो फ्रीज़र का जो वो यूनिट है, वो जो सेक्शन है जिसको हम फ्रीज़र वाला सेक्शन बोल रहे हैं, तो उसमें क्या होता है, ट्यूब्स होती हैं। अब होता क्या है, मान लीजिए कि आपने सामान वगैरह रखा हुआ है और बहुत बार क्या होता है फ्रिज में काफ़ी बर्फ़ जम जाती है, तो हम उसको डीफ्रॉस्ट करते हैं ना, एक बटन दिया होता है डीफ्रॉस्ट करने के लिए, जैसे हम उसको प्रेस करते हैं तो क्या होता है, वो जो सेक्शन था, जो फ्रिज का कंपार्टमेंट था जो सेपरेट किया हुआ था, वहाँ पर ट्यूब्स जो होती है ना उसके अंदर वार्म एयर सर्कुलेट करती है, और जैसे ही वो वार्म एयर सर्कुलेट करेगी ना, तो आसपास ये जो नियर बाय जोन था वहाँ पर जो बर्फ़ जमी हुई थी वो बर्फ़ सीधा लिक्विड में चेंज नहीं होगी, सीधा किसमें चेंज होगी, वेपर्स में चेंज होगी। और वो क्या है, सब्लिमेशन। क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, आपको मालूम भी है कि सॉलिड से सीधा वेपर्स का बनना, तो इंटरमीडिएट स्टेज नहीं आई ना, और यही है सब्लिमेशन प्रोसेस। तो ये भी सेकंड एप्लीकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपने नोटिस भी की होगी, और अगर नोटिस नहीं किए तो अब नोटिस कीजिएगा, ठीक है, क्लियर। तो स्टार्टिंग के जो पांच क्वेश्चन थे वो हमने कंप्लीट कर लिए। आई थिंक आपको पांचों क्वेश्चन बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे, और अगर आपको क्वेश्चंस क्लियर है, किस क्वेश्चन में क्या आंसर आपको लिखना चाहिए ये समझ में आ गया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मैक्सिमम शेयर कीजिए। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और इस तरह का कंटेंट रेगुलर पाने के लिए आपको बेल आइकन पर प्रेस करने के बाद ऑल पर ज़रूर क्लिक करना है, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन समय से आपके पास पहुंच सके और आप अपने अकॉर्डिंग वीडियोस को देख सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाकी के 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।